Hello and welcome to Abhyuday classes UP. आज के इस वीडियो में हम हमारा EDU B.Ed 113 का जो हमारा शिक्षण की तकनीकी या शैक्षिक तकनीकी का जो हमारा पेपर है, उसका असाइनमेंट नंबर वन आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इसका असाइनमेंट दूसरा। तो चलिए देखते हैं, ये है हमारा क्रमादेशित निर्देश की अवधारणा, प्रकार और विशेषताओं का वर्णन करें। ये हमारा पहला असाइनमेंट है। आज के इस वीडियो में हम इस पर चर्चा करेंगे और जो दूसरा हमारा असाइनमेंट है शिक्षण की तकनीक या शैक्षिक तकनीक के पेपर की, वो है शिक्षण के मॉडल की अवधारणा, आवश्यकता और विशेषताओं का वर्णन करें। ये हमारा दूसरा असाइनमेंट है। तो इस वीडियो में हम पहले असाइनमेंट पर चर्चा करेंगे, वो क्या है? क्रमादेशित निर्देश की अवधारणा, प्रकार और विशेषताओं का वर्णन करें। तो चलिए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है, असाइनमेंट अपना लिखना कैसे है। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए होंगे और अभी तक Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले एंड वीडियो पसंद आएगी तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलेंगे। चलिए देखते हैं सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है। सबसे पहले हम प्रस्तावना या इसकी भूमिका लिखते हैं। इसे भूमिका भी लिख सकते हैं आप। इंट्रोडक्शन, इसमें लिखेंगे अभिक्रमित अनुदेशन या क्रमादेशित निर्देश एक नवनिर्मित प्रविधि है। इसे विकसित करने का श्रेय अमेरिका के मनोवैज्ञानिक सिडनी प्रेसी को जाता है। सिडनी प्रेसी एवं उनके सहयोगियों ने सन 1920 में एक ऐसी शिक्षण मशीन तैयार की जिसकी सहायता से छात्रों के सामने प्रश्नों की एक श्रृंखला क्रमानुसार प्रस्तुत की जाती थी तथा उन्हें प्रश्नों का उत्तर देने के तुरंत बाद उत्तर का ज्ञान कराते हुए छात्रों को निर्धारित लक्ष्य की ओर अग्रसर अग्रसरित किया जाता था। किंतु प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात अमेरिका की बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति के कारण प्रेसी इस ओर अधिक प्रयास नहीं कर पाए। कुछ समय पश्चात प्रेसी की मशीनों से प्रेरित होकर लुम्स्टेन और ग्लेसर ने इस दिशा में प्रयास किया, लेकिन वे भी अधिक सफलता नहीं प्राप्त कर सके। आगे देखते हैं इसमें। इसके पश्चात 1950 के दशक के अंतिम दौर में बी एफ स्किनर ने सीखने पर अनेक प्रयोग किए तथा एक शिक्षण मशीन का निर्माण करके प्रेसी के प्रयोगों को साकार एवं सार्थक रूप प्रदान किया और उसे अभिक्रमित अनुदेशन का नाम दिया। किसने दिया? बी एफ स्किनर ने इसे अभिक्रमित अनुदेशन का नाम दिया। ये आप नाम और क्या नाम दिया ये दोनों आप ध्यान में रखेंगे। तो ये है हमारा इंट्रोडक्शन या प्रस्तावना या भूमिका। सबसे पहले तो हम इंट्रोडक्शन ही लिखते हैं, उसके बाद हम इसका अर्थ एवं परिभाषा लिखते हैं। तो आते हैं अर्थ परिभाषा पर। क्रमादेशित निर्देश का अर्थ एवं परिभाषा। इसमें लिखेंगे क्रमादेशित निर्देश या अभिक्रमित अनुदेशन विद्यार्थियों के व्यवहार में वांछित परिवर्तन लाने की एक आधुनिकतम विधि है। इसमें उपलब्ध शैक्षिक सामग्री को अनेक लघु पदों में विभाजित करके एक क्रमिक श्रृंखला का निर्माण किया जाता है, जिससे विद्यार्थी स्वयं प्रेरित होकर नवीन ज्ञान का अर्जन करने में समर्थ हो जाते हैं।
अभिक्रमित अनुदेशन शब्द अभिक्रमित तथा अनुदेशन दो शब्दों से मिलकर बना है। अभिक्रमित का तात्पर्य है कार्यक्रमित, अर्थात किसी कार्य को सफल करने के लिए उसके समस्त पहलुओं पर विचार करके एक नियोजित कार्यक्रम तैयार करना। वह अनुदेशन शब्द अंग्रेजी के इंस्ट्रक्शन का हिंदी अनुवाद है। इंस्ट्रक्शन के अंतर्गत शिक्षक विद्यार्थियों को आदेश न देकर निर्देश देता है। इस प्रकार किसी विषय पर कार्यक्रम बनाकर विद्यार्थियों को इस प्रकार की सूचनाएँ व निर्देश देना, जिससे वे अपने मार्ग पर स्वयं निर्णय व स्व अध्याय द्वारा आगे बढ़ते रहें, अभिक्रमित अनुदेशन कहलाता है। ये आप लिख देंगे अभिक्रमित अनुदेशन की या क्रमादेशित निर्देश भी इसका दूसरा नाम है। इसकी अर्थ, इसके बाद हम लिखते हैं इसकी परिभाषाएँ। कुछ परिभाषाएँ लिख लेते हैं। सबसे पहला तो बी एफ स्किनर ने इसका नामकरण किया है, इसे नाम दिया, इस पर काम किया है, तो इनका हम परिभाषा लिखेंगे। बी एफ स्किनर के अनुसार इन्होंने क्या कहा है, अभिक्रमित सामग्री और विद्यार्थियों के मध्य होने वाली अंतःक्रिया को अभिक्रमित अनुदेशन कहते हैं। ये किसके अनुसार दी गई परिभाषा है, बी एफ स्किनर के अनुसार। फिर नेक्स्ट है हमारा स्मिथ व मूरे के अनुसार। इन्होंने कहा है अभिक्रमित अनुदेशन किसी अधिगम सामग्री को क्रमिक पदों की श्रृंखला में व्यवस्थित करने वाली एक क्रिया है, जिसके द्वारा विद्यार्थियों को उनकी परिचित पृष्ठभूमि से एक नवीन तथा जटिल प्रत्ययों, सिद्धांतों तथा अवबोधों की ओर ले जाया जाता है। यह स्मिथ व मूरे के अनुसार है। फिर अगला हमारा जो परिभाषा है वह है स्टोफल के अनुसार। इन्होंने कहा है ज्ञान के छोटे अंशों को एक तार्किक क्रम में व्यवस्थित करने को अभिक्रम तथा इसकी संपूर्ण प्रक्रिया को अभिक्रमित अध्ययन कहा जाता है। यह स्टोफल ने कहा है। यहाँ पे हमारा क्रमादेशित निर्देश का अर्थ एवं परिभाषा कंप्लीट होता है। इसे आप एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर हम आगे बढ़ेंगे अभिक्रमित अनुदेशन की क्या विशेषताएं हैं, इसको लिखेंगे अपने इस असाइनमेंट में। इसको पॉइंट्स में ही लिखेंगे। अभिक्रमित अनुदेशन की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। इसमें पहला पॉइंट लिखेंगे, अभिक्रमित अनुदेशन व्यक्तिनिष्ठ होता है। इसमें एक समय में केवल एक ही व्यक्ति सीखता है। दूसरा, अभिक्रमित पाठ्य सामग्री को छोटे-छोटे पदों में विभाजित किया जाता है। और तीसरा है, अभिक्रमित सामग्री पूर्ण परीक्षित तथा वैध होती है। चौथा पॉइंट है हमारा, अभिक्रमित अनुदेशन में विद्यार्थी अपनी गतिवत तल्लीनता से पाठ सीखते हैं। नेक्स्ट है, इसमें पूर्ण सामग्री श्रृंखलाबद्ध होती है तथा अभिक्रमित अनुदेशन से विद्यार्थियों में स्वाध्याय की आदत का विकास भी होता है। नेक्स्ट है, अभिक्रमित अनुदेशन अनुक्रिया तथा पुनर्बलन में तीनों तत्व क्रियाशील रहते हैं। इसमें विद्यार्थियों की कमजोरियों तथा कठिनाइयों का निदान कर उपचारात्मक अनुदेशन की भी व्यवस्था किया जाता है या करता है। और अगला पॉइंट है हमारा, विद्यार्थियों की अनुक्रियाओं के माध्यम से अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री का मूल्यांकन किया जाता है तथा अभिक्रमित सामग्री सीखने में अपेक्षाकृत त्रुटियों की दर तथा गलतियों की दर काफ़ी कम रहती है। और आखिरी पॉइंट है हमारा, विद्यार्थी की प्रत्येक अनुक्रिया उसे एक नया ज्ञान प्रदान करती है। ये था हमारा अभिक्रमित अनुदेशन की विशेषताएँ। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अभिक्रमित अनुदेशन के प्रकार पर। ठीक है, इसके कुल तीन मुख्यतः प्रकार होते हैं, जैसे अभिक्रमित अनुदेशन या क्रमादेशित निर्देश मुख्यतः तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा है वो प्रकार? पहला है रेखीय अथवा इसका दूसरा नाम है बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन, रेखीय अथवा बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन। दूसरा है शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन और तीसरा है हमारा मैथमेटिक्स अभिक्रमित अनुदेशन। ये तीनों इसके प्रकार हैं। अब इन तीनों प्रकारों को बताएँगे। सबसे पहला है रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन, या इसे आप क्रमादेशित निर्देश भी लिख सकते हैं। इसमें लिखेंगे रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन के जन्मदाता बी एफ स्किनर हैं, इसलिए इसे स्किनर का अभिक्रमण प्रकार भी कहा जाता है। इस अभिक्रमण का मुख्य आधार स्किनर का अधिगम संबंधी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत है। इस सिद्धांत के अनुसार यदि शिक्षण संबंधी विषय सामग्री को छोटे-छोटे पदों में विभाजित कर उसे क्रमिक रूप में व्यवस्थित कर दिया जाए और प्रत्येक पद को प्रतिपुष्टि या पुनर्बलन के माध्यम से विद्यार्थियों तक पहुंचाया जाए तो विद्यार्थी द्वारा अधिगम के वांछित स्तर को वैज्ञानिक आधार प्राप्त किया जा सकता है। अधिगम के इस स्तर का मापन भी किया जा सकता है। इस विधि में वैधता, विश्वसनीयता व विभेदीकरण आदि गुणों का समावेश भी सुनिश्चित किया जा सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं हम रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन की निर्माण विधि। ये हमारा अगला पॉइंट, अगला हेडिंग होगा। इसमें लिखेंगे रेखीय अभिक्रमण का शाब्दिक अर्थ है एक सीधी रेखा का अभिक्रमण। इसमें सीखने वाले को समान फ्रेमों तथा समान क्रम से गुजरना पड़ता है। समग्र अनुदेशन प्रक्रिया पूर्ण नियंत्रित रहती है। रेखीय अभिक्रमण के अंतर्गत विद्यार्थियों के सामने शिक्षण सामग्री का एक छोटा सा अंश प्रस्तुत किया जाता है। विद्यार्थी उस छोटे अंश का उत्तर देता है, फिर उत्तर के सही या गलत होने का ज्ञान उसे कराया जाता है। यदि उसका उत्तर सही होता है तो उसे पुनर्बलन प्रदान किया जाता है। फिर वह अगले पद की ओर आगे बढ़ता है। यह क्रम तब तक चलता रहता है जब तक वह अंतिम व्यवहार यानी कि अंत व्यवहार तक नहीं पहुँच जाता। ठीक है, अब इसका जो फिगर है वो ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे डायग्राम आप ये देख सकते हैं, फ्रेम वन है, फिर फ्रेम टू है, फ्रेम, फ्रेम थ्री है और फ्रेम फोर है। ठीक है, इस प्रकार आप इसे ड्रॉ कर लेंगे। अनुक्रिया मिलती, अनुक्रिया करता है, ठीक है, पुनर्बलन की प्राप्ति होती है। और जो फर्स्ट फ्रेम से है वो किस प्रकार फर्स्ट फ्रेम से यहाँ पे आप देख सकते हैं, बताया हुआ है आपने इसके निर्माण की विधि। तो तब तक ये प्रक्रिया, ये क्रम चलता रहता है जब तक वह अंत्य व्यवहार यानी कि अंतिम व्यवहार तक नहीं पहुँच जाता। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे।
ठीक है, हो गया। अब हम आगे देखते हैं। एक ऐसा अभिक्रमित सामग्री का क्रम जिसमें विद्यार्थी एक सीधी रेखा में एक निश्चित किए गए पदों के समुच्चय को पार करता हुआ आगे बढ़ता है, उसे रेखीय अभिक्रमण कहते हैं। ये स्किनर ने कहा है। अब देखते हैं हमारा दूसरा शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन। इसमें लिखेंगे, रेखीय अभिक्रमण के दोषों को दूर करने के लिए श्री नॉर्मन ए क्राउडर ने एक ऐसे अभिक्रमण का प्रतिपादन किया जिसमें अभिक्रम के विभिन्न पदों पर अनुक्रियाएँ करने के लिए विद्यार्थियों को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त की जाती है, यानी कि दी जाती है। इसमें छात्रों को एक पद से दूसरी पद पर एक सीधी रेखा पर चलने के लिए बाध्य नहीं किया जाता है, बल्कि वे स्वतंत्रता पूर्वक अलग-अलग रास्ते अपनाते हुए अंतिम पद तक पहुँचते हैं। इसलिए इसे शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन कहा जाता है। इसमें विद्यार्थियों को यह सुविधा प्रदान की जाती है कि वह अपनी व्यक्तिगत योग्यताओं के आधार पर अनुक्रियाओं का मार्ग स्वयं चुन सकते हैं, इसीलिए इसे आंतरिक अभिक्रमण भी कहा जाता है। ठीक है, इसे आंतरिक अभिक्रमण के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखते हैं क्राउडर ने क्या कहा है। इन्होंने कहा यह एक अभिक्रमित अध्ययन विधि है जो कंप्यूटर जैसे बाह्य माध्यम के बिना भी विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार कार्य करती है। ये क्राउडर ने कहा है। ठीक है, अब एक बार इसका शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन का भी स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। हमारा जो तीसरा प्रकार है मैथमेटिक्स अभिक्रमित अनुदेशन, उसको लिखेंगे, इसको देखेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। ओके, हो गया। हाँ, एक चीज़ और, अगर आपको अध्यापक शिक्षा के मूल तत्व और अन्य जो भी हमारे पेपर, अन्य जो भी सब्जेक्ट हैं उसकी भी असाइनमेंट और प्रोजेक्ट की आवश्यकता होती है तो आप एक बार चैनल पर चेक कर लेंगे। प्लेलिस्ट भी तैयार है, मैं लिंक भी दे दूंगी, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं, चैनल पे भी चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं मैथमेटिक्स अभिक्रमित अनुदेशन। मैथमेटिक्स अभिक्रमित अनुदेशन को विकसित करने का श्रेय थॉमस एफ गिलबर्ट को है। इनका नामकरण यूनानी भाषा के शब्द मैथिन के आधार पर किया गया है इसका नामकरण, जिसका अर्थ क्या है? सीखना। इस विधि में पाठ्य सामग्री को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, अतः इसे अवरोही श्रृंखला अभिक्रमण भी कहा जाता है। ये आप दूसरा जो इसका इन तीनों का सेकेंड नाम है उसे भी आप जरूर ही ध्यान में रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं गिलबर्ट ने क्या कहा है। अवरोही अभिक्रमित अध्ययन जटिल व्यवस्था, समूह विश्लेषण एवं पुनर्निर्माण के लिए पुनर्बलन के सिद्धांतों का व्यवस्थित प्रयोग है जो शिक्षण सामग्री के पूर्ण अधिकार का प्रतिनिधित्व करता है। ये गिलबर्ट महोदय ने कहा है। अब आगे बढ़ते हैं हम।
इस प्रकार के अभिक्रमित अनुदेशन में, अभिक्रमित अध्ययन में विद्यार्थियों को जटिल व्यवहारों के विकास में सहायता मिलती है और वह शिक्षण सामग्री पर पूर्ण स्वामित्व प्राप्त कर लेता है। यह अभिक्रमण थोड़ा जटिल प्रकृति का होता है, पर इसके द्वारा कठिन शिक्षण कौशलों की प्राप्ति आसानी से की जा सकती है। इस विधि द्वारा विषय वस्तु पर पूर्ण अधिकार प्राप्त किया जा सकता है। इस विधि में पद या जो हमारा फ्रेम होता है, फ्रेम को अभ्यास या समस्या कहा जाता है। इसमें पाठ्य वस्तु को एक कड़ी के रूप में रखा जाता है, जिसमें अंतिम पद को प्रथम पद के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, क्योंकि यह एक अवरोही श्रृंखला होती है। तो ये था हमारा अभि अभिक्रमित अनुदेशन के तीनों प्रकार। कौन कौन से? रेखीय, शाखीय व मैथमेटिक्स अभिक्रमित अनुदेशन। इसको हमने समझा, इसे हम लिखेंगे अपने इस असाइनमेंट के अंतर्गत, क्योंकि कहा ही यही गया है असाइनमेंट के क्वेश्चन में। अब हम आगे बढ़ते हैं, निष्कर्ष लिखते हैं। इन सभी के बाद हमारा क्या कंक्लूजन इन सभी से आता है, क्या निष्कर्ष निकलता है, वो हम निष्कर्ष में लिखते हैं। ठीक है, निष्कर्ष में लिखेंगे, अतः इस प्रकार एक शिक्षण नीति के रूप में अभिक्रमित अनुदेशन आज एक अंत्य महत्वपूर्ण विधि है। आज अनेकानेक खोजों ने इसके महत्व को और बढ़ा दिया है। हमारे देश में भी इस विषय पर अनेक शोध कार्य हुए हैं। सन उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ छियासठ में जब कोठारी आयोग आया था तो उसका सन भी अब ध्यान में रखेंगे। कोठारी आयोग ने भी अपनी रिपोर्ट में अभिक्रमित सामग्री को तैयार करने तथा इसके प्रशिक्षण के माध्यम से इसकी उपादेयता को सिद्ध करने पर बल दिया है। अभिक्रमित अनुदेशन व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखता है तथा यह एक विद्यार्थी केंद्रित अभिक्रम है। इसके माध्यम से सीखना आसान है क्योंकि विषय वस्तु को छोटे-छोटे पदों में विभाजित कर दिया जाता है तथा इसमें विद्यार्थी अपनी इच्छा व सुविधा के अनुसार पढ़ सकता है। तो ये था हमारा निष्कर्ष। क्या आया इस असाइनमेंट से, हमने जो भी लिखा है वो हम यहाँ पे निष्कर्ष में लिख देते हैं। ठीक है, सो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले असाइनमेंट के साथ। असाइनमेंट नंबर जो हमारा ये असाइनमेंट पहला है, असाइनमेंट दूसरे के साथ हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। जाते वक्त लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। धन्यवाद।